Hello guys, I am Neeraj Singh from channel N Singh Classes. You are welcome in my YouTube channel. To students, today we will discuss about how do hens lay eggs. आज हम लोग जानेंगे कि हेंस कैसे ले एग्स करती हैं। In hens fertilization in internal, it takes place inside the body of the female. Students, जैसा कि हम लोगों ने पहले ही जिक्र कर लिया है फर्टिलाइजेशन और इंटरनल फर्टिलाइजेशन के बारे में, फिर भी मैं यहाँ आपको एक बार फिर रिकॉल करा देते हैं कि जब फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी का अंदर होता है तो उसको कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। It means कि हेंस के केस में फर्टिलाइजेशन जो होता है वो इंटरनल होता है। Students, but unlike human, human के केस में भी, भी जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है, लेकिन दोनों में फ़र्क है स्टूडेंट्स। इसमें भी हेंस में भी फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, ह्यूमन में भी फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, लेकिन एम्ब्रियो का डेवलपमेंट जो होता है, एम्ब्रियो के बारे में पिछले आ, जब हम चर्चा कर रहे थे पिछले वीडियोस में, उसमें भी हमने चर्चा किया है एम्ब्रियो के बारे में। अगर समस्या हो रहा है तो आप पिछला वाला वीडियो देख लीजिए। तो जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है ये ह्यूमन के केस में वो फीमेल बॉडी के अंदर होता है, लेकिन हेंस के केस में जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है वो फीमेल बॉडी के बाहर होता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि हेंस में जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है और डेवलपमेंट का जो काम जो होता है वो एक्सटर्नल होता है, लेकिन ह्यूमन के केस में डेवलपमेंट के काम भी इनसाइड the body होता है और इंटरनल फर्टिलाइजेशन के काम भी इनसाइड the body होता है। तो हमें यहाँ जानकारी लेना है हेंस के बारे में। तो हेंस में जो फर्टिलाइजेशन होता है वो तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, लेकिन एम्ब्रियो का डेवलपमेंट जो होता है वो एक्सटर्नल होता है, यानी डेवलपमेंट के काम फीमेल बॉडी से बाहर होता है। As you know, after fertilization a structure is form is known as zygote. जैसा कि आप जानते हैं कि फर्टिलाइजेशन होता है तो एक स्ट्रक्चर फॉर्म होता है, उस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, जाइगोट कहते हैं। इसके बारे में भी हम पिछले वीडियोज़ में जिक्र कर चुके हैं काफ़ी, यहाँ जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नहीं समझ पा रहे हैं जाइगोट के बारे में तो आप पीछे का वीडियो देख लीजिए, सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। तो जैसे ही फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, उसके बाद उसमें सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाता है, यानी जाइगोट में डिवीजन प्रारंभ हो जाता है और वो धीरे धीरे मूव करने लगता है ओविडक्ट के डाउनवर्ड डायरेक्शन में। जैसे ओविडक्ट हमने पहले भी बताया है, आज भी एक बार बता देते हैं। ओविडक्ट क्या है, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिसमें ओवम पास करता है और यही ओविडक्ट है जहाँ पर स्पर्म और एग दोनों मिलता है और इसका एक और नाम कहते हैं हम फैलोपियन ट्यूब कहते हैं।
स्टूडेंट, यहाँ जब स्पर्म एग से मिलता है तो ओविडक्ट में उसके बाद जाइगोट का फॉर्मेशन होता है और फिर धीरे धीरे वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। एज मूव्स डाउन, जैसे जैसे वो नीचे चलते जाता है, a number of protective layer get form around egg, यानी जैसे जैसे वो ओविडक्ट के नीचे की तरफ मूव करता है वैसे वैसे उसमें सेल का फॉर्मेशन होते जाता है। एग के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव लेयर बनते जाता है और एक प्रोटेक्टिव लेयर आपको दिखाई भी देता है। जैसे आप एक को देखते हैं, एक देखते हैं तो बाहर की तरफ हार्ड कवर होता है जिसको कहते हैं एग सेल, और ये एग सेल जो है वो प्रोटेक्टिव लेयर है, एग का प्रोटेक्शन करता है। It is deposited around the egg in the lower part of oviduct of the hen. जैसे जैसे हमने आ, आपको बताया कि ओविडक्ट में जो फर्टाइल एग है धीरे धीरे नीचे की तरफ लोअर पार्ट की तरफ मूव करता है। Just before the egg is laid, जैसे ही एग बॉडी से बाहर निकलने वाला होता है, जैसे ले एग होने वाला होता है, the egg shell is made up of calcite. Egg shell क्या चीज़ का बना होता है? कैल्साइट का बना होता है। कैल्साइट क्या है? एक क्रिस्टलाइन फॉर्म है कैल्शियम कार्बोनेट का। यानी आपको सीधा सीधा आप कह सकते हैं कि एग सेल जो होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। कहीं कि आपको इसका केमिकल फार्मूला भी लिखा हुआ मिल जाता है सी ए सी ओ थ्री, यानी कैल्शियम कार्बोनेट को हम क्या कह सकते हैं? सी ए सी ओ थ्री, ये केमिकल फार्मूला है कैल्शियम कार्बोनेट का। Students, the embryo developed inside the egg. Embryo जो है एग के अंदर इक्कीस दिन लगभग 21 डेज में डेवलप्ड कर जाता है और ये 21 डेज को ही हम क्या कहते हैं? इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड मीन्स हो गया कि embryo developed inside the egg is about 21 days. This period is known as incubation period, after which is a chick get fully developed. और इस इक्कीस दिन में जो एम्ब्रियो से चिक पूरी तरह डेवलप्ड हो जाता है, यानी चिक तैयार हो जाता है कम आउट बाहर निकलने के लिए। During the incubation period the eggs required the specific temperature. अब जब इंक्यूबेशन पीरियड में होता है, जब वो पीरियड जब एम्ब्रियो से चिक में बदलता है, एम्ब्रियो चिक में बदलते रहता है, उस पीरियड में उसको एक खास टेम्परेचर चाहिए होता है, एक स्पेसिफिक टेम्परेचर चाहिए होता है, जिसको हेन उस पर सिटिंग करके, उस पर बैठ करके उस वार्मथ को, उस गर्मी को, उस टेम्परेचर को प्रोवाइड करता है। ये this is provide by the hen sitting on the legs, leg पे एक पे बैठ करके वो एग को प्रोवाइड करता है। Sometime this is done artificially. जब कभी ऐसा भी होता है जब मुर्गी फार्म, पोल्ट्री फार्म उस सब में कि उस गर्मी को, उस टेम्परेचर को हम आर्टिफिशियल तरीके से इंक्यूबेटर द्वारा देते हैं। फाइनली अंततः the egg shell break down, egg shell फटता है, टूटता है और चिक कम्स आउट और चिक बाहर आ जाता है। ये ब्रेक डाउन ऑफ से egg cells and come out chick from the egg cells, this process is known as hatching. Hatching क्या है स्टूडेंट्स? तो एग सेल से चिक का बाहर आना, एग सेल को ब्रेक डाउन करके इस प्रोसेस को हम कहते हैं हैचिंग। स्टूडेंट्स, सब ऑर्गेनिज्म है वो एक समान, एक तरीके से, एक जैसे रूप से आ, एक अपने प्रोजेनी को जन्म नहीं देता है। अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग तरीका होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए एक टर्म है oviparous and viviparous animal. Animal को इस कैटेगरी पे हम बांटा गए, बांटा गया जाता है कि वो किस तरीके से यंग वंश को जन्म देता है। तो we have talked about the external and internal development of the young ones in different animals. अलग-अलग एनिमल में हम लोग देखे हैं कि अलग-अलग तरह का डेवलपमेंट होता है। इंटरनल डेवलपमेंट होता है, एक्सटर्नल डेवलपमेंट होता है, दोनों तरह का डेवलपमेंट होता है। एक्सटर्नल एंड इंटरनल डेवलपमेंट के बाद यंग वंस, आ, क्या आना होता है, यंग वंस हमें प्राप्त होता है। सबसे पहले हम जानेंगे Viviparous. Viviparous एनिमल किसको कहते हैं? Viviparous जो टर्म है वो उसके पहले चीज़ को आप समझिए, वाइवस। वाइवस मतलब होता है अलाइव, ठीक है। और दो जन Viviparous उस एनिमल को कहते हैं जो इसमें फीमेल जो है गिव बर्थ यंग वंस, सीधा सीधा अपने समान जीव को जन्म दे देता है। ठीक है स्टूडेंट्स, यानी those animals whose female give birth young ones, जो बच्चे को जन्म देता है। The embryo developed inside the body of the female, female means mother, यानी एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट होता है फीमेल बॉडी का अंदर हो, के अंदर होता है। यानी Viviparous एनिमल्स जो हैं उनमें डेवलपमेंट का, एम्ब्रियो का डेवलपमेंट काम इनसाइड द बॉडी होता है, female body. The mother gives birth to young ones, और माँ उसको अपने समान जीव को जन्म देता है, बच्चे को जन्म देता है। This characteristic distinguish mammals from the other group, यही कैरेक्टरिस्टिक है, यही गुरु, आ, जो गुण है, जो प्रॉपर्टी है, वही मैमल्स को और सभी से अलग करता है। यानी मैमल्स जो होते हैं वो Viviparous होते हैं। अगला देखते स्टूडेंट्स Oviparous. देखिए Oviparous क्या है? ओवा मतलब तो आप पढ़ते आ रहे हैं, ओवा मतलब एक, यानी जो एग देते हैं, जो एनिमल्स एग देते हैं, एग रिलीज करते हैं, उन्हें कहते हैं Oviparous एनिमल। आप सीधे दो, दो शब्दों में समझ सकते हैं, Viviparous जो बच्चे को जन्म देता है, Oviparous जो अंडे देती है। ठीक है, देखिए oviparous animals that lay eggs, oviparous animal जो हैं वो अंडे देते हैं। Are the eggs have little or no other embryo development within the mother. और Oviparous में होता है तो जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है वो फीमेल बॉडी के अंदर नहीं होता है, फीमेल बॉडी के बाहर होता है, मदर के बॉडी में नहीं होता है। The development of the egg takes place in the relevant external, uh, surrounding. इसका जो, uh, डेवलपमेंट होता है एम्ब्रियो का वो सराउंडिंग में होता है, बाहर होता है। इसका मतलब स्टूडेंट ये मत समझ लीजिएगा कि जो फर्टिलाइजेशन है वो भी बाहर होता है, नहीं, फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी का अंदर होता है, सिर्फ डेवलपमेंट सराउंडिंग में होता है, बाहर होता है फीमेल बॉडी से। It is the reproductive method. ये किसके रिप्रोडक्टिव में, कौन कौन है इसके एग्जाम्पल, Oviparous के कौन कौन एग्जाम्पल है, कौन कौन, आ, इस मेथड को अपनाता है? तो देखिए फिश है इसका एग्जाम्पल, एम्फीबियंस है एग्जाम्पल। एम्फीबियन मतलब यहाँ आपको बता देना चाहते हैं, एम्फीबियन मतलब क्या होता है, ऐसे जीव जो पानी में और लैंड दोनों पे रहते हैं। Organism live on land and also in water is known as amphibian. जो दोनों पे रहते हैं उनको एम्फीबियन कहते हैं। रेप्टाइल, रेप्टाइल किसको कहते हैं? जो रेंग करके चलता है, क्रोलिंग करता है, रेंग करके चलता है, उसको रेप्टाइल कहते हैं। बर्ड समझ ही रहे हैं। और इंसेक्ट, ये सारा एग्जाम्पल किसका है? Oviparous है। इसका मतलब साफ साफ है कि ये सारे ऑर्गेनिज्म जो आपको दिख रहे हैं, फिश है, एम्फीबियंस है, रेप्टाइल्स है, बर्ड्स है, इंसेक्ट है, ये सब यंग वंस को नहीं जन्म दे करके एग, एग रिलीज करते हैं। तो ये था आपका topic, how do hens lay eggs. Thank you.